जी। ये अगली स्लाइड पे आए। जी। हम बात कर रहे थे कि इड का एक ही काम होता है, वो होता है आपकी डिजायर्स को सेटिस्फाई करना। नहीं है कि आप वो कोई अच्छे तरीके से उसको पूरा करते हैं ख्वाहिश को, अपनी ख्वाहिश को, या बुरे तरीके से पूरा करते हैं। इड का मकसद है आपकी ख्वाहिश को पूरा करना। ये आ, सिर्फ I think सात या आठ लोग मौजूद हैं। अच्छा, आ, इसके लिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। फर्ज कर लें आप लेटेस्ट आईफोन खरीदना चाहते हैं, आपके पास इतने पैसे नहीं हैं। आप दुकानदार के पास जाएं, आप उससे कहें कि मुझे लेटेस्ट आईफोन दिखाएं, वो आपको आईफोन दिखाता है। अब आपके दिल में इस चीज़ की बड़ी ख्वाहिश है कि मैं आईफोन रखूं, लेटेस्ट आईफोन मेरे पास हो। आपके पास उतने पैसे भी नहीं है जितनी उसकी कीमत है, तो आप उसको लेके भाग जाते हैं, चोरी करके लेके भाग जाते हैं। अब आपकी ख्वाहिश पूरी हो गई। इड जो है ये आपको कहेगा कि चोरी कर लो, इसको ले जाओ, अपनी ख्वाहिश पूरी करो। पैसे तो है नहीं, ख्वाहिश तो पूरी करनी है, उसके लिए आप इवल मेथड यूज कर लो, इसको ले जाओ। इड आपको बोलेगा कोई बात नहीं, इसको चुरा लो। तो यानी इड जो है इसका मकसद है आपकी, इड का मतलब होता है आपकी ख्वाहिशों को पूरा करने से मतलब है उसको, उसके लिए ये इवल मेथड यूज कर सकता है इड। ये बेसिकली बाय नेचर इवल भी हो सकता है इड जो है। इसके बिल्कुल उल्ट में है सुपर ईगो। सुपर ईगो को आपकी ख्वाहिशात के साथ कोई काम नहीं है। सुपर ईगो आपकी ख्वाहिशात पर बिल्कुल जोर नहीं देता। सुपर ईगो जोर देता है सोशल वैल्यूज की तरफ। सोशल वैल्यूज क्या हैं, आपको उनको फॉलो करना चाहिए, ये मानना है सुपर ईगो का। सुपर ईगो आपको कभी चोरी नहीं करने देगा। जो मुआशरे में ठीक है, जो आपकी आपकी सोशल वैल्यूज के हिसाब से ठीक है, सुपर ईगो आपको वो करने पे उकसाएगा। ये बाय नेचर जो है वो सेंट इसको कहते हैं, बाय नेचर सेंट है, वलियों की तरह है, works like a saint by nature. यानी जिस तरह इड आपको बुराई की तरफ माइल कर सकता है, जो सुपर ईगो है वो आपको बुराई से रोकता है, वो आपको सोशल वैल्यूज के अकॉर्डिंग चलने की तलकीन करता है। वो वो कहता है नहीं, चोरी करना बुरी बात है, चोरी करते हुए बंदा पकड़ा भी जा सकता है, उसके कॉन्सिक्वेंसेज होंगे, आ, इस तरफ ना जाओ, ये जो है ये चीज सो, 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 सोशली एक्सेप्टेबल नहीं है, लीगली एक्सेप्टेबल नहीं है, इसकी तरफ ना जाओ। सुपर ईगो जो है यूं समझ लें कि एक एक्सट्रीम पे इड है, दूसरी एक्सट्रीम पे सुपर ईगो है।
सुपर ईगो का काम है कि वो आपको वैल्यूज को फॉलो करवाता है। इड और सुपर ईगो दोनों के दरमियान फाइट चलती रहती है। एक तरफ आपका इड होता है, एक तरफ आपका सुपर ईगो होता है। फर्ज कर लें आप पेपर में गए हैं, आपकी जॉब उस पेपर की कारकर्दगी पर डिपेंड करती है, यानी आप अगर उसमें पेपर में पास हो गए तो आपको जॉब मिल जाएगी, अगर आप उस पेपर में पास नहीं हुए तो आपको जॉब नहीं मिलेगी। आपको वहां पे चीटिंग करने का मौका मिलता है। अब पेपर मुश्किल है, आपको नहीं आता, आपको ऐसा लग रहा है कि ये पेपर में मैं अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दे सकूंगा, नहीं दे सकूंगी, आप उस पेपर में चीटिंग का आपको मौका मिल रहा है। इड कहेगा आपसे कर लो, चीटिंग कर लो, पास करना है पेपर, अपनी ख्वाहिश पूरी करनी है, कर लो। सुपर ईगो कहेगा नहीं, नकल करना बुरी बात है, जो कुछ हासिल करना है अपनी मेहनत पे हासिल करना है। वैसे भी नकल करना जो वो एक सोशली एक्सेप्टेबल बिहेवियर नहीं है। सुपर ईगो आपको रोकेगा, क्योंकि सुपर ईगो जो है ये तो वैल्यूज पर, सोशल वैल्यूज पर, सोशल वैल्यूज को फॉलो करने पर जोर देता है। लेकिन ऐसा होता है कि बाज़ औक़ात जो सोशल वैल्यूज हैं ये भी हमारे लिए कुछ अच्छा नहीं कर सकती। फ़र्ज़ कर लें हमारे यहाँ एक सोशल वैल्यू है कि जो बेटियां हैं वो वालदैन के कहने पे शादी करेंगी, जिधर वालदैन कहेंगे बेटियां वहां शादी करेंगी। बेटों के बारे में भी है कि बेटे भी वालदैन की मर्जी के मुताबिक, लेकिन इस चीज़ पे इतना जोर नहीं दिया जाता हमारी सोसाइटी में जितना लड़कियों की कि वो अपनी अपने वालदैन की मर्जी के मुताबिक शादी करेंगी। अब बेटी को कुछ वालदैन ऐसे होते हैं वो अपनी बेटी को पढ़ा लिखा के वेल एजुकेटेड करके और किसी जाहिल गवार के पल्ले बांध देते हैं जिसको ना कोई तहजीब है ना कोई, तो वो उनकी ज़िंदगी जो है वो बिल्कुल अजाब बन जाती है। तो अब वालदैन के कहने पे शादी करना, वालदैन की नाफरमानी करना, अब इड जो है वो फ़र्ज कर ले, इड ये कहता है कि वालदैन की नाफरमानी करो, सुपर ईगो कहता है वालदैन की नाफरमानी ना करो। वालदैन की नाफरमानी करके भी बंदा नुकसान उठाता है, उठा सकता है। यानी ऐसी सिचुएशन में जब वो ऐसा कर रहे हो, वालदैन की नाफरमानी ना करके या वालदैन की बात मान के, सुपर ईगो की बात मान के भी नुकसान हो सकता है। ये दोनों एक्सट्रीम्स हैं, हर एक्सट्रीम पे जाके नुकसान होता है। बुराई वाली एक्सट्रीम हो वो भी नुकसान कर सकती है, अच्छाई वाली एक्सट्रीम हो वो भी नुकसान कर सकती है। अब ये जो इड और सुपर ईगो है, इनके दरमियान ज़रूरत है बैलेंस की। ना तो बिल्कुल वली हो और ना ही बिल्कुल जानवर हो। इंसान ना तो वली हो, ना ही जानवर हो, दरमियान में हो, मॉडरेट हो, इस बैलेंस के साथ चले, शिद्दत पसंद ना हो। तो ये दोनों एक्सट्रीम्स हैं, दोनों नुकसान कर सकते हैं। इन दोनों को बैलेंस करने के लिए एक तीसरा स्ट्रक्चर है, वो तीसरा स्ट्रक्चर है ईगो। ईगो बैलेंस करता है इड और सुपर ईगो के दरमियान। ईगो ईगो चलता है रियलिटी के according, works on reality principle. Reality क्या है? मतलब जॉब तो आपने जॉब की तो आपको ज़रूरत है, जॉब अगर आपको नहीं मिलेगी तो कैसे चलेगा, घर के खर्चे नहीं चलेंगे, आपके खर्चे खर्चे नहीं चलेंगे, लाइफ में एस्टेब्लिश नहीं होंगे, जॉब की भी ज़रूरत है। और चीटिंग जो है वो भी नहीं करनी, चीटिंग करते हुए भी कोई मसला हो सकता है, आप हमेशा के लिए पेपर पेपर्स के लिए ही वो जॉब के पेपर्स के लिए भी यानी उससे नाअहल हो सकते हैं। आजकल हमारी वो सियासत में नाअहल वाला वो लफ्ज़ सामने आ जाता है, नाअहल हो सकते हैं। और ऐसा भी हो सकता है कि वैल्यूज़ के चक्कर में आप इतना पड़ जाएं कि नहीं नहीं मैंने तो ऐसा कुछ भी नहीं करना जिससे वो वैल्यूज़ पर असर पड़े और आपसे पेपर के दरमियान वो वो पेपर में कोई अच्छी कारकर्दगी बिल्कुल ना दिखा सको। तो यानी वो दरमियान में कोई दरमियानी रास्ता निकालेगा आपके लिए ईगो, कि किसी तरह से आपका पेपर भी अच्छा हो जाए, किसी तरह से चीटिंग भी ना हो, कोई दरमियान वाला रास्ता निकालेगा, दरमियान वाला रास्ता निकालने की कोशिश करेगा आपका ईगो। फर्ज कर लें, इसके लिए मैं आपको हमारे घरों की एक मिसाल देता हूं कि फर्ज कर लें इड और सुपर ईगो में से एक बीवी है और दूसरी माँ है, और दरमियान में जो बेचारा फंसा हुआ है वो मजलूम ईगो है। माँ कहती है मेरी बात सुनो, बीवी कहती है मेरी बात सुनो, माँ कहती है ऐसे करो, बीवी कहती है ऐसे कर, ऐसे करो, उल्ट उसके उल्ट दोनों कहती हैं। अब ये ईगो की जिंदगी है, ईगो दोनों दोनों में बीच का रास्ता निकालता है। वो ना माँ की सुनता है ज्यादा, ना बीवी की सुनता है, बैलेंस करके चलता है, जो रियलिटी है उसको सामने रखता है।
नहीं सर, माँ की सुनता है।
वैल्यूज को थोड़ा जी
माँ की सुनते हैं।
माँ की सुनते हैं और माँ को ऐसे लगता है कि बीवी की सुनते हैं,
जी सर। नहीं सर, माँ की सुनते हैं।
ये वेरी करता है।
सुननी भी चाहिए माँ की भी बीवी की भी, क्योंकि कल को हम माएँ होंगी और बीवियां कोई और होंगी।
हाँ, तो तब आपने कहना है बीवी की सुनता है।
नहीं नहीं सर, हमारे मियाँ हमारी भी सुनते हैं, अपनी मदर्स की भी, और हम भी ऐसा ही करवाएंगे अपने बच्चों से।
हाँ, तो ये बैलेंसिंग एक्ट जो बंदा करता है, अब बेचारा ईगो फंसा हुआ तो है ईगो, जो इड और सुपर ईगो है वो तो एक इधर खींच रही है, एक इधर खींच रही है, दरमियान में वो बेचारा फंसा हुआ है, वो कोई दरमियानी रास्ता निकालता है कि मेरी माँ भी मुझसे नाराज ना हो और बीवी को तो खैर नाराज कोई कर ही नहीं सकता। तो वो, वो दोनों को जो है वो बैलेंसिंग एक्ट जो है वो उस बैलेंसिंग एक्ट्स के ज़रिए उन दोनों को खुश रखने की कोशिश करता है कि मेरी माँ भी खुश हो, मेरी बीवी भी खुश हो, कोई भी बंदा मुझसे नाराज़ ना हो। यानी ये समझ लें कि जो बच बचाव का रास्ता, बीच का रास्ता निकालता है, वो दोनों एक्सट्रीम्स के दरमियान वो ईगो है। हम ईगो को वो जरा डिफरेंट तरीके से लेते हैं। हाँ जी, इस बंदे के अंदर इतनी बड़ी, इतनी, इसके अंदर बड़ी ईगो है, हम उसको वो अना के ज़ुमरे में ले लेते हैं। हालाँकि ईगो जो है ये तो एक पॉजिटिव चीज़ है, यानी ये बैलेंसिंग एक्ट्स, ईगो जो है वो बैलेंसिंग एक्ट्स करता है, वो चीज़ों को नॉर्मल नॉर्मल करता है, किसी भी एक्सट्रीम पे जाने से रोकता है। ना तो इंसान को जानवर बनाता है, ना इंसान को वो वली बनाता है, दरमियानी। तो ईगो जो है उसने बैलेंस करके चलना है, ईगो ईगो बैलेंस करके चलना है उसने। कभी वो बीवी से झूठ बोल देता है, कभी माँ से झूठ बोल देता है कि वो ये ताकि लड़ाई ना हो, वो भी खुश हो जाए, वो भी खुश हो जाए। वो बीवी के पास गया, वो माँ पास गया तो पाँच सात गालियाँ निकाल दी कि वो मेरी बीवी ऐसी है, ये बड़ी खराब है, ये है, वो है, वो तो आपके साथ अच्छा रवैया नहीं उसका, मैं देख लूँगा उसको। तो दोनों खुश हो गई। कभी किसी के पास झूठ बोल दिया, कभी किसी के पास झूठ बोल दिया, मैंने उसके साथ ये कर दिया, मैंने माँ को ये समझा दिया, हालाँकि ऐसा कुछ होता नहीं, लेकिन वो बैलेंसिंग एक्ट्स होते हैं। अच्छा, ये जो बैलेंसिंग एक्ट्स होते हैं जिनसे ईगो बैलेंस करने की कोशिश करता है इड और सुपर ईगो के दरमियान, इन बैलेंसिंग एक्ट्स को कहते हैं डिफेंस मैकेनिज्म्स। यानी कौन से तरीके लगा के, कौन से तरीके लगा के ईगो जो है वो बैलेंस करने की कोशिश करता है, कौन से तरीके लगा के ईगो चीजों को बैलेंस करता है। अच्छा, ये इनको, इसके जो बैलेंसिंग एक्ट्स हैं उनको हम कहते हैं डिफेंस मैकेनिज्म्स। डिफेंस मैकेनिज्म बहुत से होते हैं, इनका इनका कोई ऑर्डर नहीं है। आ, जितनी ये डिफेंस मैकेनिज्म पे रिसर्च है, शायद कोई डेढ़ सौ दो सौ डिफेंस मैकेनिज्म लिखे जा चुके हों, तो ये सारे हम ना तो पढ़ सकते हैं, ना ही कोई, ना ही इनको समझ सकते हैं, तो इतने ज़्यादा पढ़े भी नहीं जाते। तो जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट टेन के करीब ये मैं वो जो हैं वो सारे, ये सारे जो साइकोलॉजिस्ट हैं वो फ्राइड की थ्योरी में से ये टेन के राउंड अबाउट निकालते हैं डिफेंस मैकेनिज्म, उन पे हम डिस्कस करते हैं कि ये टेन जो डिफेंस मैकेनिज्म हैं ये कौन से हैं। पहला डिफेंस मैकेनिज्म डिनायल। डिनायल का मतलब होता है इनकार कर देना, मना कर देना किसी बात। दूसरे अल्फाज में आप कह कह सकते हैं कि रियलिटी को एक्सेप्ट ना करना। रियलिटीज जो है वो समटाइम्स बहुत बिटर होती हैं। कुछ ऐसी रियलिटीज होती हैं जिनको इंसान वो होती तो रियलिटीज हैं लेकिन कबूल नहीं करता। तो ईगो क्या करता है? ईगो कहता है कि डिनाइल कर दो, इनकार कर दो, ये चीज बड़ी तकलीफ दे, इससे इनकार कर दो। मैं आपको, जब हम ऐसी कोई रियलिटी सामने आती है जो हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होते, तो फिर इड और सुपर ईगो की लड़ाई शुरू हो जाती है। तो दरमियान में ईगो आता है, वो डिनाइल में झूठ बोल देता है, डिनाइल में उससे इनकार कर देता है, झूठ बोल देता है, कहता है रुक जाओ, कुछ नहीं हुआ, अभी कुछ नहीं हुआ, ऐसे ही क्यों लड़ रहे हो, रुक जाओ, कुछ नहीं है, सब ठीक है। आ, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ इसकी डिनाइल की। यानी अगर आप, आप देखें आ, ये मुख्तलिफ ड्रामों में या मूवीज में फोन आता है, हीरो हीरोइन को फोन आता है, फर्ज कर लें हीरो जो है वो मर गया है, उसके बारे में फोन आता है। वैसे तो आम मूवीज में हीरो नहीं मरते, एंड पे जाके कहीं मर भी जाते हैं, लेकिन हीरोइन को फर्ज कर लें फोन आ रहा है कि आपका जो हस्बैंड है वो मर गया, तो अब उसका जो पहला रिएक्शन होता है वो वो कहती नहीं ऐसा नहीं हो सकता, नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता। तो वो जो कहती है रियलिटी है कि वो मर गया, लेकिन वो कहती है नहीं ऐसा नहीं हो सकता, ये डिनाइल है। यानी ईगो कहता है कि नहीं आप इसको डिनाई कर दो, ये ऐसा कुछ नहीं हुआ, वो ऐसा हो ही नहीं सकता, तो वो सबसे पहले उससे इनकार कर देती। इसके लिए एक और एग्जांपल मैं आपको देता हूँ। फर्ज कर लें आप किसी इम्तिहान में बैठे हैं, आपकी तैयारी के बगैर आप बैठ गए, आपने कुछ भी नहीं पढ़ा, ऐवें ही जाके बैठ गए कि चलो देखाते हैं कैसे पेपर होता कैसे है, ये देख के आते हैं। आपने पेपर को ऐसे ही वो पेपर को आपने अटेम्प्ट कर दिया। आवाज आ रही है आप लोगों को?
जी सर आ रही है।
हाँ, तो लेकिन अब ऐसा हुआ कि जब रिजल्ट आया तो आपको पता चला कि आप तो पास हो। ये दरमियान में कॉल आ रही है और हो सकता है उससे थोड़ी इंटरप्शन हो, वैसे चलें दोबारा से। हाँ, तो आपको पता चलता है कि रिजल्ट में आप पास हो गए, हालांकि आपकी कोई तैयारी नहीं थी, आपने किसी तैयारी के साथ पेपर नहीं दिया था। तो आपको कोई दोस्त बताता है कि यार मैंने तुम्हारा रिजल्ट देखा है, तुम्हारे तुम पास हो गए हो। तो आप कहते हैं नहीं ऐसा नहीं हो सकता, तुमने ठीक से नहीं देखा होगा, ऐसा नहीं हो सकता। ये ये भी डिनाइल है। या इसके लिए एक और एग्जांपल मैं देता हूँ डिनाइल की।
किसी को एक डॉक्टर बताता है कि आपको बड़ी कोई डेडली डिजीज है, आपको बड़ी कोई जानलेवा बीमारी है, आपने कुछ अरसे के बाद, यानी आपके पास फर्ज कर लें दो महीने, दो महीने के बाद आपने मर जाना है। आप क्या करते हैं? कहते हैं नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता, मेरे तो सारे टेस्ट ठीक थे, मैंने छह माह पहले टेस्ट करवाए थे, मुझे कोई बीमारी नहीं थी, ये डेडली डिजीज मुझे कहाँ से आ गई, ये डॉक्टर को पता नहीं है, मैं किसी सेकंड ओपिनियन ले लेता हूँ किसी और डॉक्टर से। हालांकि ये रियलिटी होती है, लेकिन आप उसको डिनाई कर देते हैं। वो ये डिनाइल वक्ती तौर पर झूठ जो बोलता है, ये आपसे बोलता है ईगो, कि आपको उसकी ज्यादा तकलीफ ना हो, डेडली डिजीज, आप मरने से पहले ना मर जाएं, इसलिए ईगो ये बैलेंसिंग एक्ट करता है। मेरा ख्याल है अब आपको डिनाइल की थोड़ी बहुत समझ आ गई होगी।
Yes sir.
अच्छा, उसके बाद जो नेक्स्ट, नेक्स्ट डिफेंस मैकेनिज्म है वो है डिस्प्लेसमेंट।
Yes sir.
डिस्प्लेसमेंट क्या है? Replacing one thing with other same thing. आपको एक चीज चाहिए थी, वो आपको नहीं मिली, आपकी ख्वाहिश पूरी नहीं हुई, ईगो दरमियान में आएगा और कहेगा इस तरह की दूसरी कोई चीज ले लो, ये एक जैसी ही है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि अगर, अगर आप टीचर हैं, आप किसी इदारे में, किसी स्कूल में हैं, फ़र्ज़ कर लें, आपकी प्रिंसिपल आपको बिला वजह इंसल्ट कर दे, हालांकि आपकी उसमें कोई गलती नहीं है, आपका दिल चाहेगा कि मैं इसका मुंह तोड़ दूं, तो इड, इड जो है वो आपसे कहेगा तोड़ दो, कोई बात नहीं, आपकी ख्वाहिश है तोड़ दो, देखा जाएगा। ईगो दरमियान में अगर नहीं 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 इसका मुंह नहीं तोड़ना, जॉब चली जाएगी, कैसे गुजारा होगा, ये सारी चीजें, ऐसा नहीं करना, रुक जाओ। फिर आप क्या करते हो, आप अ, क्लास में जाते हो, हो सकता है वो गुस्सा क्लास में बच्चों पे उतर जाए, हो सकता है घर जाके अपने बच्चों पे उतर जाए, वो गुस्सा कहीं और का होता है, आप कहीं और उस जैसा, यानी वो कहीं और पे जाके उतार लेते। ये, अ, एक हमारी स्टूडेंट जो है वो इंग्लिश लिटरेचर की स्टूडेंट थी, वो बता रही थी कि एमफिल किया इंग्लिश लिटरेचर में रिफा से, मुझे उनका नाम याद नहीं है, अगर वो इधर हैं तो। वो अगर एक, एक नॉवल है Mill on the Floss, George Eliot का, उसमें मैगी नाम की लड़की का करेक्टर, तो जो मैगी नाम की लड़की है वो उसको जब कभी गुस्सा आता है, जब कभी वो दुखी होती है, तो वो उसने एक गुड़िया रखी होती है, वो उस गुड़िया को जाके, वो एक कोने में गुड़िया पड़ी होती है, वो उस गुड़िया को जाके जोर जोर से मारती है और अपना गुस्सा उससे दूर करती है। यानी वो मारना, जो लोग उसको दुख पहुंचाते हैं या तकलीफ पहुंचाते हैं, मारना उनको चाहती है लेकिन उनको नहीं मार सकती, वो जाके मारती है उस गुड़िया को।
अच्छा, एक और सलमान खान और जो ऐश्वर्या राय हैं, इनका आपस में अफेयर था स्टार्ट में, तो जो ना चल सका। अब सलमान खान ने उसके बाद एक मूवी बनाई, वो उनका ब्रेकअप हो गया। सलमान खान ने उसके बाद एक मूवी बनाई थी लकी। लकी मूवी में वो ऐश्वर्या राय की एक हम शक्ल को ले आया था, यानी वो वाली ऐश्वर्या नहीं मिली तो ऐश्वर्या की हम शक, हम शक्ल ही सही। इसको कहते हैं डिस्प्लेसमेंट। एक चीज आपको हासिल नहीं हुई, एक ख्वाहिश पूरी नहीं हुई, उसी तरह की चीज के जरिए वो ख्वाहिश पूरी करना, इसको कहते हैं डिस्प्लेसमेंट। जो चीज हमें करनी है वो नहीं हो सकी, हम आप नहीं कर सकते, तो वो किसी और जगह कर लेते हैं, किसी और जगह जाके करते हैं, तो उसी तरह की चीज, ये है डिस्प्लेसमेंट। उसके बाद जो अगला डिफेंस मैकेनिज्म है वो है फैंटेसी, डे ड्रीमिंग, दिन में ख्वाब देखना। फर्ज कर लें एक बच्चा है, वो थोड़ा ज़्यादा कह लें कहानियों में गुम रहता है, वो कहता है मैं जो है मैं वो बादशाह बनूँगा। अगर आपने वो एक पोएम है उसकी इंग्लिश में मुझे भूल गई उसका नाम, टार्टरी पोएम है, if I were the lord of Tartary, अगर मैं टार्टरी का बादशाह होता मैं ये करता वो करता, उस तरह। यानी बच्चे जो है वो कहानियों में गुम रहते हैं, तो अगर बच्चे ने एक कहानी पढ़ी, अब उस कहानी के मुताबिक वो बच्चा बैठा है, उसका ना थोड़ी देर के लिए दुनिया माफिया से बेखबर हो गया, वो सोच रहा है हाँ जी मैं बादशाह हूँ, मेरे इतने नौकर हैं, मेरी जो मेरे पास फौज है, फौज का सिपा सलार है, मेरे मेरे पास हाथी है, मेरे पास शेर है, मुझे पंखा वो बड़े बड़ी बड़ी पंखे चल रहे हैं, वो औरतें चल रही हैं, मैं ऐसे बैठा हूँ, मैं हुक्म चला रहा हूँ, ये वो वो थोड़ी देर के लिए अपने आप के अंदर एक बादशाह बन के बैठा है, दिन में बैठा वो जागती आँखों से ख्वाब देख रहा है। इस डे ड्रीमिंग कहते हैं। यानी जो ख्वाहिश आपकी, ये जी मैं एक मिनट कॉल कर लूँ छोटी सी।
जी आवाज़ आ रही है मेरी?
यस सर।
ये जो मैंने कॉल की उसकी आवाज़ तो नहीं ना आई?
नहीं नहीं उसकी नहीं आई सर।
अच्छा चलें ठीक। अच्छा तो हम फैंटेसी पे, डे ड्रीमिंग पे थे। फर्ज कर लें स्कूल में कोई फंक्शन फंक्शन था, आप उसमें पार्टिसिपेट नहीं नहीं कर पाए, आपके दिल में वो ख्वाहिश रह गई। अब आप उन ख्वाहिशों को पूरा करना चाहते हैं लेकिन पूरी हो नहीं सकती, स्कूल तो आपका ख़त्म हो गया। तो यहाँ पे वो ख्वाहिश आपकी पूरी नहीं हुई, आप नहीं वो कर सके उसमें। अब यहाँ पे ईगो एक चालाकी करेगा, वो वो फैंटेसी यूज करेगा, आपको दिन में सपने दिखाएगा। फर्ज कर लें आप कहीं बस में जा रहे हैं, थोड़ी देर के लिए आप ऐसे खो गए हैं, वो उसी फंक्शन में चले गए हैं। फर्ज कर लें आपने उस फंक्शन में आप सोच रहे हैं कि मैंने जी वहाँ पे बड़ा कमाल का डांस किया, पूरे हाल ने मुझ पर फूल फेंके, पूरा हाल तालियों से गूंज उठा, वो जिस लड़की पे मुझे क्रश था वो भी मेरे वो मेरे से बड़ी इंप्रेस हो गई, ये हो गया वो हो गया, मैं वो वहाँ पे शहजादा बन गया, मैं वहाँ पे हीरो बन पूरे फंक्शन का। तो यानी वो थोड़ी देर के लिए उससे बड़ी सेटिस्फेक्शन ले रहा है, उससे बड़ा मजा ले रहा है, फन ले रहा है एक बंदा डे ड्रीमिंग के जरिए। तो ईगो जो ख्वाहिश पूरी नहीं हो सकी, डे ड्रीमिंग के जरिए ईगो उसको पूरा करने की कोशिश करता है, यानी उसको ये बैलेंसिंग एक्ट करता है, इसको फैंटेसी कहते हैं। उसके बाद जो अगला डिफेंस मैकेनिज्म है वो है आइडेंटिफिकेशन। आइडेंटिफिकेशन का मतलब है, ये इधर लिखा हुआ है, try to be famous with something famous. आप खुद इतने फेमस नहीं हैं, लेकिन आप किसी मशहूर चीज के साथ अपने आप को जोड़ के उसके साथ तल्लुक बना के अपने आप को फेमस करना चाहते हैं। देखिए सारे लोग फेमस होना चाहते हैं, लेकिन कुछ कुछ ऐसे हैं कि ऐसा है कि हम हमारी जो लाइफ है वो नॉर्मल लोगों वाली लाइफ है, हमने जिंदगी में कोई ऐसा बड़ा काम नहीं किया, हम ऐसा कोई इनकलाब नहीं लेके आए कि वो लोग हमें, हम बड़े फेमस हो जाएं और लोग हमें पहचाने, हमने कोई बड़ा कारनामा सरंजाम नहीं दिया। तो हम लेकिन हम फेमस होना चाहते हैं, तो उसके लिए जो ईगो है वो आइडेंटिफिकेशन आइडेंटिफिकेशन वाला जो डिफेंस मैकेनिज्म है ये यूज करता है। आइडेंटिफिकेशन वाला कैसे? फर्ज कर लें आप जाते हैं भूरबन मरी में चले, आप भूरबन मरी चले गए हैं, वो एक अच्छा और महंगा होटल है जहाँ पे एलीट क्लास जाती है। अब वहां पे जाते हैं किसी तरह से, वो अगर आपके पास पैसे कम भी हैं तो किसी तरह से मैनेज करके चले जाते हैं वहां पे, वो कोई सस्ता खाना मंगवा लेते हैं और वो कोई सस्ता पैकेज ले लेते हैं, लेकिन वहाँ पे आप तस्वीरें बना लेते हैं कि देखो जी हम खाना खा रहे हैं पीसी भूरबन में। तो वो चूँकि पीसी भूरबन मशहूर है तो उस, वो उसकी जो वो उसकी मशहूरी है, उसकी वजह से आप खुद को फ़ेमस करना चाहते हैं। आपको कोई सियासतदान मिलता है, लेजेंड मिलता है, एक्टर मिलता है, उसके साथ आप सेल्फी बना के फेसबुक पे पोस्ट कर रहे हैं, इंस्टाग्राम पे पोस्ट कर रहे हैं, ये कि लोग देखेंगे हाँ जी मैं ये फलां बंदे के साथ मैं खड़ा हूँ, फलां बंदे के साथ मेरा तल्लक है, इससे मैं फ़ेमस हो जाऊँगा। कुछ लोग जैसे ये कुछ लोग बड़े चौड़े होके बताते हैं मैं जी कायदे आज़म यूनिवर्सिटी का पढ़ा हुआ हूँ, मैं पंजाब यूनिवर्सिटी का पढ़ा हुआ हूँ, मैं अपनी कोई अचीवमेंट नहीं है, बस अपने आप को फ़ेमस करना है वो कायदे आज़म यूनिवर्सिटी के ज़रिए, पंजाब के वो आ, वो फ़ेमस हैं, उससे अपने आप को जोड़ के उस डिज़ायर को पूरा करते हैं, फ़ेमस होने की डिज़ायर को पूरा करते हैं। किसी फ़ेमस चीज़ के साथ जोड़ के अपने आप को फ़ेमस होने की डिज़ायर को पूरा करना, इसको कहते हैं आइडेंटिफिकेशन। उसके बाद अगला जो डिफेंस मैकेनिज्म है वो है आइसोलेशन। ठीक इसके उल्ट है आइडेंटिफिकेशन के। आइडेंटिफिकेशन है ना किसी मशहूर चीज़ के साथ जोड़ के खुद को अपने आप को फ़ेमस करना, किसी फ़ेमस चीज़ के साथ जोड़ के। जबकि आइसोलेशन का मतलब ये है कि किसी बदनाम चीज़ से खुद को अलहदा कर लेना। अब फ़र्ज़ कर ले एक बंदा है, वो कहता है कि जी मैं ये बड़ा चौड़ा होकर बता रहा है मैं पंजाब यूनिवर्सिटी का पढ़ा हूँ। अगर पंजाब यूनिवर्सिटी के बारे में यही मशहूर हो जाए कि वहाँ पे तो मंशियात का राज है और मंशियात फरोश होते हैं और बच्चे मन, मंशियात के आदी हैं, बड़ा गंदा माहौल है, वहाँ पे लड़ाइयाँ झगड़े होते हैं, कत्ल हो जाते हैं, हर बंदा वहाँ जाने से डरता है। जी मीटिंग चल रही है?
यस सर चल रही है।
यस सर चल रही है।
अच्छा ठीक है। अब हर बंदा वहाँ जाने से डरता है, फिर आप बेशक उस यूनिवर्सिटी के पढ़े हुए हैं, आप उससे खुद को अलग करेंगे, किसी को नहीं बताएँगे कि मैं पंजाब यूनिवर्सिटी का पढ़ा हुआ हूँ, क्योंकि वो उससे आप खुद को अलग कर लेंगे। बेशक आपके पास आपकी ये ख्वाहिश है कि आप फ़ेमस हों, लेकिन अगर कोई चीज़ बदनाम है तो उससे आप खुद को अलग कर लेंगे। जैसे ये देखिए पॉलिटिकल पार्टी का कोई मेंबर होता है, वो कोई ऐसा बयान दे दे, दे देता है जिससे पार्टी बदनाम होती है या पार्टी की साख पे असर पड़ता है, तो पार्टी का कोई लीडर आता है, वो कहता है जी ये इसका अपना जाती ख्याल है, हम ये हमारा उसके साथ ख्याल के साथ कोई लेना देना नहीं, वो उससे खुद को अलग कर लेते हैं, ये इसकी जाती सोच है, हमारी नहीं। तो इसको कहते हैं आइसोलेशन। यहाँ पे यानी जो चीज बदनाम है, जो चीज बुरी है, उससे खुद को अलग कर लेना, इसको कहते हैं आइसोलेशन।
उसके बाद नेक्स्ट जो डिफेंस मैकेनिज्म है वो है प्रोजेक्शन। प्रोजेक्शन का मतलब है कि अपनी गलतियों पर किसी और को ब्लेम करना। गलती अपनी है लेकिन ब्लेम किसी और को करना, ये ईगो, यानी गलती हो गई, ख्वाहिश थी कि गलती ना हो, अब हो गई, ईगो क्या करता है, किसी और पे ब्लेम कर, ब्लेम करके वो उसकी, उसको थोड़ा सा बैलेंस कर देता है, यानी अपनी गलती नहीं है किसी और की। इसके लिए छोटी सी मिसाल जो आमतौर पर फर्ज कर लें, एक बंदा किचन में गया है, वो खाना बनाने के लिए गई है, कोई टीचर कह लें, मैडम कह लें गई है, वो वहां पे शीशे का गिलास पड़ा था, वो गुजरी, उसका हाथ लगा, वो गिलास गिरा, टूट गया। अब जो पहली बात वो करेगी, ये गिलास किसने यहाँ रखा था, यानी गिलास रखने वाले की गलती है, तोड़ने वाले की गलती नहीं है। ये किसने यहाँ पे गिलास रख दिया। अब उसने गलती खुद की है लेकिन ब्लेम कर रहा है गिलास रखने वाले को। तो यानी ये अपनी गलती जो है उसको दूसरों पे थोप देना, प्रोजेक्ट का मतलब वैसे भी थोप देना आगे वो वो है। तो यानी अब देखें, हुकूमत में जो बंदा आ रहा है, हुकूमत में जो बंदा आता है वो कहता है जी मेरे से, मैंने तो बड़े काम कर लेने थे, ये अपोजिशन वाले मुझे कुछ नहीं करने दे रहे, हालांकि कर खुद कुछ नहीं रहे, लेकिन इल्जाम आ जाता है जी अपोजिशन वाले मुझे कुछ नहीं करने दे रहे। अपनी गलतियों का इल्जाम दूसरों पर दे देते हैं। अच्छा, फर्ज कर लें आप एग्जाम में गए, आपने अच्छा परफॉर्म नहीं, एग्जाम में फेल हो गए, क्या आप क्या बात करेंगे, मुझे जी पांच में पर पांच मिनट लेट पेपर मिला था इसलिए ये हो गया। वो जो हमारी मैम निगरानी कर रही थी ना, उसकी उसने बड़ी हाई हील पहनी हुई थी, वो उसकी आवाज आती थी और हमारी अटेंशन डाइवर्ट हो जाती थी, इसलिए हम अच्छा परफॉर्म नहीं कर सके। यानी उस मैडम का कसूर था, पेपर देने वाले का कसूर था कि आप तक पहुंचते उसको पांच मिनट लेट हो गई। भाई आपने तीन घंटे में कुछ नहीं बिगाड़ा तो पांच मिनट में क्या बिगाड़ लेते। यानी गलती अपनी है लेकिन वो आप दूसरों को दूसरों को इल्जाम दे रहे हैं। ये है प्रोजेक्शन, यानी अपनी गलती पर दूसरों को इल्जाम देना। उसके बाद जो नेक्स्ट डिफेंस मैकेनिज्म है वो है रेशनलाइजेशन। ये उससे अलग है, प्रोजेक्शन से अलग है। प्रोजेक्शन है कि अपनी गलती पर दूसरों को इल्जाम देना, जबकि ये है कि अपनी गलती को मानने की बजाय आर्गुमेंट्स देना, उसको जस्टिफाई करने के लिए। रेशनलाइजेशन, ये रेशनल रीजन से निकला है। रेशनल का मतलब होता है रीजन। ये प्रोजेक्शन की तरह नहीं है, यानी आपने जो गलती की है उसको ठीक ठहराने के लिए आप आर्गुमेंट्स देते हैं। फर्ज कर लें एक बच्चा है, वो आमतौर पर बच्चे जो हैं वो फर्ज कर लें पचास रुपए का पेन लेके उससे लिखते हैं। एक बच्चा गया, वो पांच सौ का पेन ले आया। अब उससे घर वाले पूछते हैं भाई जी पचास पचास रुपए वाले पेन से भी तो लिखा जाता है, ये पांच सौ वाला पेन क्यों लेके आए, इतने इतने ज्यादा पैसे क्यों लगा दिए? वो कहता है जी इससे मेरे अच्छे नंबर आते हैं।
अब नंबरों का पेन के साथ तो कोई तल्लक नहीं है कि पाँच सौ वाला पेन जो वो ज़्यादा नंबर देता है या पचास नंबर। अब उसने गलती की इतनी ज़्यादा कीमत तो उसने अब उसको, उस गलती को कैसे वो रेशनलाइजेशन कैसे की कि उसने कहा जी मेरे इससे नंबर अच्छे आते हैं। यानी अपनी गलती के, को ठीक साबित करने के लिए आर्गुमेंट दिया। ये है रेशनलाइजेशन। जो है डिफेंस मैकेनिज्म वो है रिएक्शन फॉर्मेशन। ये हमारी ज़िंदगी में अक्सर होता है रिएक्शन फॉर्मेशन। हम सामने से कुछ कुछ होते हैं, यानी सामने कुछ होता है, हम कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं, दिखाते कुछ हैं, होते कुछ हैं, सामने कुछ और हैं, पीछे से कुछ और हैं। ये देखें हमारे जो सियासतदान हैं, इनकी इनकी ज़िंदगियों को देखें, ये जो हमारे पीर हैं, अक्सर जाली पीर जो हैं, ये सामने क्या होते हैं जी, बड़े नेक हैं, वली हैं, परहेजगार हैं, इनके थोड़ा सा करीब जाएं तो इतने बड़े वो लुम्ब होते हैं कि अल्लाह माफ़ करे। अच्छा, ये इन चीज़ों पे फिट आता है। देखें जो इड है ना, ये पब्लिकली डिजायर्स को कभी पूरा नहीं कर सकता। तो यहाँ ईगो क्या करता है? ईगो ईगो कहता है पब्लिकली ये ना करो, पब्लिकली ऐसे करोगे तो सोशल वैल्यू उन पे असर पड़ेगा, सुपर ईगो जो है वो सुपर ईगो आपको ये नहीं करने देगा, ऐसे ख्वाहिश पूरी नहीं करने देगा। अब छुपा के कर लो, इसको कर लो, लेकिन छुपा के कर लो, इड वाला ही काम कर लो, लेकिन किसी को पता ना चले। सोसाइटी में ये एक्सेप्टेबल नहीं है, इसलिए सोसाइटी को पता ना चले। दिल में कुछ और होता है, हकीकत में कुछ और होता है। जैसे ये सियासतदान, बिजनेसमैन, ये स्पोर्ट्स पर्सन, फिल्म स्टार्स, ये सारे लोग, ये इनकी इनके करीब जाएं तो पहले इनका बड़ा एक वो पर्सनैलिटी का ऑरा होता है कि ये ऐसे हैं, वो उनको देख के बंदा क्या क्या इमेजिन करता है, लेकिन थोड़ा सा इनके करीब जाएं, इनके पास जाके देखें तो इनके अंदर ऐसे ऐसे वो बाज़ औक़ात गंद भी भरे होते हैं कि बंदा परेशान हो जाता है कि ये क्या हो गया, मैं क्या समझता था, ये क्या निकला। और मोस्टली ऐसा होता है। ये रिएक्शन फॉर्मेशन जो है ये तकरीबन हर बंदे की लाइफ में होती है। मैं रिएक्शन फॉर्मेशन की आपको एक और मिसाल देता हूँ। फर्ज करें आप कहीं जॉब करते हैं, आप अनमैरिड हैं, कौन?
जी। ये हाँ आप कहीं जॉब करते हैं, आप अनमेरिड हैं। अब वहाँ पे आपकी कोई कुलीग है, वो मैरिड है, आप उसको पसंद आ गए हैं, लेकिन वो आपसे शादी नहीं कर सकती क्योंकि उसकी पहले शादी हुई हुई है, लेकिन वो आपको पसंद करती है। अब वो क्या करती है? जी सॉरी, बाहर कोई था, चलें। ये हाँ वो मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ।
सर एक मिनट रह गया है। सर सर एक मिनट इस मीटिंग का एक मिनट रह गया है।
जी
सर इसी में ये स्लाइड सम अप कर दें फिर दो स्लाइड हम इंशाल्लाह कल पढ़ लेंगे।
नहीं, इसकी इसकी ना आप नेक्स्ट वो दोबारा से आ जाएं, अगर एक मिनट रह गया तो इसको थोड़ा अभी दो तीन रहते हैं, अगर एक मिनट रह गया तो। ये होस्ट अगर आप हैं तो आप इस मीटिंग को एंड कर दें।
सर आप कंटिन्यू करते जितना हो जाता तो फिर कर लेते सर आप मुकम्मल कर।
सर इतना इनफ नहीं है, बाकी कल कर लेंगे।
ये इसको आज डिफेंस मैकेनिज्म को खत्म करें, कल फिर कुछ और करेंगे। ये दो तीन जो रह गए हैं।
हो जाना है अभी तो एक मिनट पूरा रहता है।
जी सर करते हैं आप करें।
अच्छा चलें फिर इसको, अच्छा चलें। ये हम थे इस पे रिएक्शन फॉर्मेशन पे। हाँ मैं ये कह, कह रहा था कि आप फर्ज कर लें कहीं जॉब करते हैं, वो आपको एक बीबी जो है वो आपकी कुलीग है, पसंद करती है, लेकिन वो शादीशुदा है, वो आपसे शादी नहीं कर सकती। अब वो क्या करेगी, वो स्टाफ के पास जाके कहेगी कि ये बंदा तो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, ये तो है ही बड़ा गैर मुहज़्ज़ब, ये तो मुझ पर वैसे ही बुरी नजर रखता है। अब उसके दिल में आपके लिए अट्रैक्शन है, लेकिन वो दिखाती है जैसे आप उसको बहुत बुरे लगते हैं, दिल में कुछ और है, ऊपर से कुछ और है। इसको कहते हैं रिएक्शन फॉर्मेशन। यानी आप, आप जो करते हैं या सोचते हैं वो और होता है, जो दिखाते हैं वो और होता है। ये रिएक्शन फॉर्मेशन। उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है रिप्रेशन।